हेलो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं question number 4। Find the least number which must be subtracted from each of the following number so as to get a perfect square. देखो ये हमें यहाँ पर 5 पार्ट्स गिवन है, इनमें ये परफेक्ट स्क्वायर्स नहीं है। तो कह रहे हैं हम क्या लीस्ट नंबर, छोटे से छोटा नंबर, जैसे कि फर्स्ट पार्ट लेते हैं 402 है, तो 402 में से छोटे से छोटा नंबर क्या सब्ट्रैक्ट करें कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। ये अभी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, 402 किसी का भी स्क्वायर नहीं होता है, ठीक है। तो क्या कह रहे हैं कि हमें वो छोटे से छोटा नंबर इसमें सब्ट्रैक्ट करना है परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए। तो वो क्या नंबर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, एक तो हमें वो बताना है। आगे कह रहे हैं also find the square root of the perfect square so obtained. फिर जो हमारा परफेक्ट स्क्वायर आएगा उसका क्या निकालना है, स्क्वायर रूट निकालना है। ओके, तो देखो सबसे पहले हम 402 फर्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो ये जो 402 दे रखा है इसका हम क्या निकालेंगे, पहले स्क्वायर रूट निकालेंगे, ठीक है। तो स्क्वायर रूट निकाल लेते हैं। देखो पेयरिंग करेंगे सबसे पहले राइट से लेफ्ट की तरफ। अब यहाँ पर सबसे पहले क्या आ रहा है, 4। 4 के लिए टेबल पढ़ेंगे स्क्वायर्स में। तो वन वन जार वन, टू टू जार फोर, तो टू टू जार फोर। अब जितना यहाँ पर आया है उसी को यहाँ क्या करेंगे, ऐड, और इसको क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट। टू प्लस टू कितना आया, फोर, फोर में से फोर माइनस करेंगे तो जीरो। ऊपर से नोट किया जीरो टू। अब 4 की यहाँ पर क्या लिख के मैं मल्टीप्लाई करूं कि आंसर 0 0 2 आ जाए। तो देखो ये 2 तो 4 से वैसे भी छोटा है, तो क्या करें, 0 लिख के मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो कितना आ जाएगा, 0। तो यहाँ पर 0 लिखा, यहाँ पर 0 लिखा और यहाँ पर क्या आया, 0। तो माइनस करेंगे तो कितना आया, 2। तो फ्रेंड्स देखो ये जो रिमाइंडर आता है, जैसे कि 2 आया है, 2 को अगर मैं 402 में से माइनस कर दूंगी तो कितना आ जाएगा, 400। तो ये 400 अब हमारा परफेक्ट स्क्वायर हो जाएगा। तो हमारा वो क्या नंबर होगा जिसको मैं सब्ट्रैक्ट करूं, तो हमेशा जो रिमाइंडर आएगा ना वो हमारा आंसर होगा। तो हम क्या लिखेंगे, टू इज द, 2 आंसर हो गया है। ओके, तो क्या लिखेंगे, 2 is the least number which must be subtracted from, किसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे, 402 में से, to get a perfect square. सब कुछ हमने क्वेश्चन में से ही लिखा है।
देखो फाइंड द की जगह टू आ गया तो two is the least number which must be subtracted from each of the following number हटा दिया क्योंकि हम पर्टिकुलर एक पार्ट कर रहे हैं तो इसके जगह 402 लिख लिया और बाकी क्वेश्चन में से to get a perfect square तो 402 में से टू को माइनस करेंगे। तो एक आंसर टू हो गया। अब देखो 402 में से हम टू माइनस करेंगे फ्रेंड्स तो कितना आया? 400 अब क्वेश्चन में क्या कह रहे थे? इसका क्या निकालना है? Square रूट निकालना है, ये जो आंसर आएगा। तो देखो 400 का क्या निकालेंगे? Square रूट तो अगर आप चाहो तो 400 का दोबारा से Square रूट भी निकाल सकते हो। और ऑब्वियस है, ये रिमाइंडर ना बचे। ठीक है? तभी तो परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है। तो जो आंसर यहाँ पे आएगा, वो ही आंसर हमारा यहाँ आ जाएगा। तो एक आंसर क्या हुआ हमारा? ट्वेंटी और एक आंसर हुआ हमारा टू। दो आंसर हमें इसमें देने हैं। Now start next second part. क्या गिवन है? One nine eight nine. Solve करते हैं। सबसे पहला काम क्या है हमारा? कि इसका Square रूट निकालेंगे डिवीज़न मेथड से। ये निकालने के लिए सबसे पहले हम इसमें करेंगे पेयरिंग। ओके, अब देखो क्या आ रहा है हमारा यहाँ पर? नाइनटीन। नाइनटीन के लिए हम टेबल पढ़ेंगे। वन वन जा वन, टू टू जार फोर, थ्री थ्री जार नाइन, फोर फोर जार सिक्सटीन, फाइव फाइव जार ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव ज्यादा हो रहा है तो क्या आएगा? फोर फोर जार सिक्सटीन। नाइनटीन में से सिक्सटीन को माइनस करेंगे और जो फोर यहाँ पे था इसे यहाँ लिख के प्लस करेंगे। तो फोर प्लस फोर कितना हो जाएगा? एट। नाइनटीन में से सिक्सटीन माइनस करेंगे तो थ्री, ऊपर से नोट किया एट्टी नाइन। ओके, अब देखो यहाँ पर एट है, यहाँ पर और यहाँ पर मैं क्या नंबर लिख के मल्टीप्लाई करूँ कि थ्री हंड्रेड एट्टी नाइन आए या फिर उससे छोटा आए। तो हम पहले यहाँ थ्री लिख के देख लेते हैं। थ्री थ्री जार नाइन, थ्री एट जार ट्वेंटी फोर। अभी तो ये बहुत छोटा आ रहा है तो दोबारा से एट लिख के यहाँ पर और यहाँ पर मैं फोर लिख के मल्टीप्लाई कर लेती हूँ। फोर फोर जार सिक्सटीन, फोर एट जार थर्टी टू और वन थर्टी थ्री, तो थ्री थ्री सिक्स आ रहा है। सेम ऐसे एट लिख के मैं फाइव फाइव लिख के मल्टीप्लाई कर लेती हूँ। फाइव फाइव जार ट्वेंटी फाइव, फाइव एट जार फोर्टी और टू फोर्टी टू, फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव ज्यादा आ गया। तो मीन्स की कितने बार हमारा चलेगा? फोर। तो यहाँ फोर लिखेंगे, यहाँ फोर लिखेंगे और कितना आ रहा है? Three three six. ओके, अब इसको क्या करेंगे? माइनस नाइन में से सिक्स गए थ्री, एट में से थ्री गए फाइव और थ्री में से थ्री गए जीरो, तो रिमाइंडर कितना आया? फिफ्टी थ्री। तो एक आंसर तो हो जाएगा फिफ्टी थ्री। तो कैसे लिखेंगे? फिफ्टी थ्री इज द, एक आंसर हो गया ना ये, तो इसको अंडरलाइन कर लेना, least number which must be subtracted from 1989 to get a perfect square. Okay, अब देखो 1989 में से 53 को माइनस भी करेंगे तो 1989 में से हम 53 को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? 6 3 9 और 1 एज इट इज 1936। अब कह रहे हैं इसका Square root निकालो, तो 1936 का Square root किसके इक्वल हो जाएगा यहाँ पर, जो आंसर होगा उसके 44। ठीक है, 44 की मल्टीप्लाई 44 से करेंगे तो 1936 आएगा, और अलग से इस तरह से आप 1936 का Square root निकालोगे तब भी हमारा आंसर यही आएगा। Now start next third part. Third part में क्या है, 3250, इसका निकाल लेते हैं Square root. देखो पेयरिंग करी, 32 के लिए टेबल पढ़ते हैं, वन वन जार वन, टू टू जार फोर, थ्री थ्री जार नाइन, फोर फोर जार सिक्सटीन, फाइव फाइव जार ट्वेंटी फाइव एंड सिक्स सिक्स जार थर्टी सिक्स। तो 36 ज्यादा हो जाएगा तो क्या करेंगे, फाइव फाइव जार ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पर ये 5 लिखेंगे, प्लस करेंगे और यहाँ पर 25 को माइनस। 5 और 5 कितने हो जाएंगे, 10। 32 में से 25 माइनस करेंगे तो 7, ऊपर से नोट किया 50। अब यहाँ पर 10 है, मैं यहाँ क्या नंबर लिख के मल्टीप्लाई करूं, सेम लिखना है दोनों जगह कि 750 आए या उससे कम आए। तो जैसे मैं सिक्स सिक्स आर चलाती हूँ, सिक्स सिक्स आर थर्टी सिक्स, कैरी आया थ्री, सिक्स जीरो जार जीरो प्लस थ्री थ्री सिक्स, सिक्स थर्टी सिक्स। अब ये छोटा आ रहा है तो 10 लिख के सेवन सेवन लिख के कर लेते हैं मल्टीप्लाई। सेवन सेवन जार फोर्टी नाइन, सेवन वन जार सेवन, सेवन फोर्टी नाइन आ गया। अब 8 रख के मल्टीप्लाई करके देख लेती हूँ मैं, एट एट जार सिक्सटी फोर, एट वन जार एट, ये ज्यादा आ गया। तो क्या है यहाँ पर सेवन जार चल रहा है तो 7 लिखेंगे और कितना आ रहा है 749, इसको क्या करेंगे माइनस, तो रिमाइंडर कितना आया 1। तो हम क्या कहेंगे कि 1 जो है हमारा एक छोटा नंबर है जिसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री टू फोर फाइव जीरो में से 1 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 3249 जो कि एक परफेक्ट स्क्वायर होगा। तो हम क्या लिख देंगे, Question में से ही लिखना है हमें, therefore 1 is the least number which must be subtracted from 3250 to make it a परफेक्ट स्क्वायर। तो ये हमारा परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो क्या नंबर माइनस करना पड़ रहा है? वन। अब देखो थ्री टू फाइव जीरो में से वन माइनस करेंगे तो कितना आया? थ्री टू फोर नाइन। अब साथ के साथ इसका क्या निकाल देंगे हम? Square root. तो थ्री टू फोर नाइन का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा? फिफ्टी सेवन। तो एक आंसर हमारा ये हुआ fifty seven. Okay, now start next part number fourth. क्या दे रखा है फोर्थ में? एट हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो एट हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट निकालेंगे, पेयरिंग करेंगे, एट के लिए टेबल रीड करेंगे, टू टू जार फोर, थ्री थ्री जार नाइन, तो क्या चलेगा? टू टू जार फोर। यहाँ पर टू लिख के प्लस और फोर को क्या करेंगे? Minus. Two plus two four, eight minus four four. ऊपर से नोट किया ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पर मेरे पास फोर है, क्या नंबर लिख के मल्टीप्लाई करूं कि फोर टू फाइव आए या उससे कम आए? तो सेवन जार चला लेते हैं। सेवन सेवन जार फोर्टी नाइन, सेवन फोर जार ट्वेंटी एट और four thirty two, three two nine. Okay, next eight रख के देख लेते हैं फोर के साथ। एट एट जार सिक्सटी फोर, एट फोर जार थर्टी टू और सिक्स थर्टी एट, ये भी ठीक है। नाइन रख के देख लेते हैं। नाइन नाइन जार एट्टी वन, नाइन फोर जार थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और एट फोर्टी फोर। तो देखो फ्रेंड्स ये ज्यादा हो गया है, सेवन जार कम था, एट जार उससे ज्यादा था, बट नाइन जार इससे ज्यादा हो गया है। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा? थ्री एट फोर एट टाइम्स। तो यहाँ एट लिखेंगे, एट लिखेंगे और यहाँ पर थ्री एट फोर। अब इसको माइनस करेंगे, फाइव में से फोर गए वन, ट्वेल्व में से एट गए फोर और थ्री बचा था, थ्री में से थ्री गए जीरो, तो कितना आया हमारे पास? फोर्टी वन। तो क्या कहेंगे? Therefore forty one is the least number which must be subtracted from eight two five to make it a perfect square. इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए फोर्टी वन को माइनस करना पड़ेगा। तो हम एट टू फाइव में से फोर्टी वन को माइनस करेंगे। तो एट टू फाइव में से जब हम फोर्टी वन को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा हमारे पास? फाइव में से वन गया फोर, ट्वेल्व में से फोर गया एट और एट में से वन गया तो सेवन, क्योंकि वन कैरी चला गया था। तो कितना आया? सेवन हंड्रेड एटी फोर। इसका क्या निकालना है? Square root. तो स्क्वायर रूट के लिए जो आंसर यहाँ आया था ट्वेंटी एट, यही हो जाएगा हमारा आंसर। ये finish. Now start last part. क्या दे रखा है? फोर थाउजेंड।
पहले फोर थाउजेंड का Square root निकालेंगे, पेयरिंग करेंगे। फोर्टी, फोर्टी के लिए टेबल पढ़ेंगे, फाइव फाइव जार ट्वेंटी फाइव, सिक्स सिक्स जार थर्टी सिक्स, सेवन सेवन जार फोर्टी नाइन। तो फोर्टी नाइन ज्यादा हो गया है तो सिक्स सिक्स जार थर्टी सिक्स, यहाँ सिक्स लिखेंगे, प्लस करेंगे और ये minus, six plus six twelve, forty में से थर्टी सिक्स गए फोर, ऊपर से नोट किया पेयर डबल जीरो आ गया। यहाँ पर ट्वेल्व है, क्या नंबर लिख के मल्टीप्लाई करूं कि फोर हंड्रेड आए या फिर उससे कम, तो हम थ्री जार लिख लेते हैं, थ्री थ्री जार नाइन, थ्री टू जार सिक्स, थ्री वन जार थ्री। अब फोर लिख के देख लेते हैं, फोर फोर जार सिक्सटीन, फोर टू जार एट और वन नाइन, फोर वन जार फोर, तो कितना आया थ्री जार थ्री सिक्स नाइन, क्योंकि फोर जार फोर नाइन सिक्स ज्यादा हो रहा था, तो थ्री यहाँ पर, थ्री सिक्स नाइन यहाँ पर, टेन में से नाइन माइनस करेंगे वन, नाइन में से सिक्स माइनस करेंगे थ्री, तो कितना आया थर्टी वन। तो क्या लिख देंगे, therefore thirty one is the least number which must be subtracted from 4000 to make it a perfect square. ये हमारा क्या बन जाएगा, परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो अब हम फोर थाउजेंड में से माइनस करेंगे थर्टी वन को, माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा नाइन सिक्स नाइन और वन कैरी चला गया था दूसरी तरफ, बोरो चला गया था, तो कितना बचा थ्री। अब इसका क्या निकाल देंगे, Square root, तो कितना आएगा, फिफ्थ पार्ट था सॉरी, तो कितना आ जाएगा थ्री नाइन सिक्स नाइन का square root sixty three. This is the answer. ये क्वेश्चन हमारा फिनिश हुआ फ्रेंड्स। आई होप आपको समझ आया होगा। Please share your queries and feedback in comment section. Thank you.